Harshal Patel के एक ओवर में abhishek porel ने जड़े 25 रन।
abhishek porel ने करी harshal patel की जमकर धुलाई। punjab kings versus delhi capitals का यह मुकाबला था जहां पर बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रही थी delhi capitals और ऐसे में इंपैक्ट खिलाड़ी के तौर पर आए थे abhishek porel और यही बताता है कि पहले ही इनिंग्स में इंपैक्ट प्लेयर यूज करना पड़ गया। यही दर्शाता है कि बहुत खस्ता हालत में थी delhi capitals, क्योंकि श्वेता ओपनिंग की जब हम बात करते हैं तो वो शुरुआत दे के गए थे डेविड वार्नर और मिचेल मार्श, लेकिन फिर पूरा मिडल ऑर्डर कोलैप्स हो गया। जहां ऋषभ पंत नहीं चले वहां पूरा मिडल ऑर्डर कोलैप्स हो गया। ये बात delhi capitals के लिए कही जाती थी, लेकिन पिछले साल पिछले सीजन में बहुत स्ट्रगल कर रही थी delhi capitals और वही फॉर्म जो है जारी है delhi capitals की। लेकिन ऐसे में abhishek porel जो कि इंपैक्ट के तौर पर आए थे, उन्होंने बहुत कमाल की पारी खेली और ये पारी खेली 300 के स्ट्राइक रेट से।
बिल्कुल किसी को नहीं लग रहा था कि abhishek porel आएंगे और ऐसे चौके और छक्कों की झड़ी लगा देंगे, क्योंकि harshal patel के पास वो मोमेंटम था। दो विकेट वो लेकर आ रहे थे, अच्छी इकोनॉमी थी उनकी, लेकिन वो लास्ट ओवर जब harshal patel ने डाला वहां पे शिखर धवन ने बहुत ही ज़्यादा भरोसा जता दिया harshal patel पर और harshal patel ने जब आए वो लास्ट ओवर डाला तो वहां पे बाउंड्रीज की झड़ी लगा दी abhishek porel ने, कमाल की बल्लेबाजी करी और abhishek porel के इस पारी के बदौलत ही punjab kings को 175 रनों का टारगेट दे पाई delhi capitals.
बिल्कुल। बिल्कुल सही कहा। और ऐसे में harshal patel श्वेता एक्सपीरियंस्ड बहुत है और जहां harshal patel का नाम आ जाता है उनके नाम के साथ आता है डेथ ओवर। लेकिन पिछला सीजन बहुत खास नहीं था, स्ट्रगल कर रहे थे, पिटाई हो रही थी और ऐसा लग रहा था अब harshal patel को खेलना बहुत ईजी है, क्योंकि लोग ये गेस मार रहे थे कि छह बॉलें हैं, पांच में बाउंड्रीज आएंगी या चार में, या you never know, क्या पता छह की छह बॉलों में। और वही कुछ abhishek porel ने करके दिखाया, चौका छक्का चौका चौका और फिर एक और छक्का। बहुत कमाल की बैटिंग करी abhishek porel ने और श्वेता 174 तक पहुंची थी delhi capitals, जिसमें abhishek porel ने एक बहुत बढ़िया फिनिश करके दिया था एक स्ट्रगलिंग delhi capitals की टीम को। लेकिन harshal patel को ऐड करा था, बहुत ज्यादा पैसे दिए थे harshal patel को, ऐड करा था अपनी टीम में और ऐसा लग रहा था कि वहां पे मिल चुका है उनकी फ्रेंचाइजी को एक डेथ बॉलर। लेकिन यहां पे पूरा कॉन्फिडेंस उनकी फ्रेंचाइजी और harshal patel का तोड़ते हुए abhishek porel, क्योंकि 310 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने बैटिंग करी है। 32 not out की ये पारी थी मात्र 10 बॉलों में। और श्वेता I guess किसी भी इंपैक्ट प्लेयर, कोई भी इंपैक्ट प्लेयर एक्सपेक्ट नहीं करता कि पहली ही इनिंग्स में मुझे जाना पड़ जाएगा, जिसमें 4 चौके और 2 छक्के मारे, 320 का स्ट्राइक रेट। और इस पारी के बाद abhishek porel का बयान भी सामने आया है, बिना किसी देरी के नजरें डालते हैं उनके इस बयान पर।
मुझे पता था कि मैं तीन ओवर से पहले ही अंदर जा रहा हूं और सहयोगी स्टाफ ने मुझसे कहा कि तैयार रहो क्योंकि तुम प्रभावशाली खिलाड़ियों में से एक हो। मैंने आज मैदान पर उसका अनुवाद किया जिसका मैंने पहले अभ्यास किया था। मेरी योजना गेंद को वहीं मारने की थी जहां से वो आई थी। 174 अच्छा स्कोर है और हमारी गेंदबाजी इकाई अच्छी है, तो देखते हैं।
बिल्कुल, ये था abhishek porel इस खिलाड़ी का बयान। बहुत कमाल की पारी इन्होंने खेली और श्वेता सबसे बढ़िया लगा इनका माइंडसेट।
हम्म।
जो स्टार्ट मिली थी, जो मिडिल ऑर्डर कोलैप्स था, बहुत डिफरेंट सिचुएशन थी, लेकिन abhishek porel को पता चल चुका था कि मुझे जाना पड़ेगा तीन ओवर से पहले। इंपैक्टफुल खिलाड़ी के तौर पे आए और ऐसा इंपैक्ट डाला कि ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि उनकी टीम को मिल चुका है एक बहुत ही धांसू परफॉर्मर, बहुत बहुत ही धांसू फिनिशर।
बिल्कुल, और जिस वक्त abhishek porel आए थे वहां पे बहुत ही ज़्यादा अंडर प्रेशर में थी delhi capitals की टीम, क्योंकि वहां पे लगभग आपके 6-7 मतलब कि विकेट गिर चुके थे और उस वक्त तीन ओवर पहले आप आए और वहां पर आपको मतलब impact play as a impact play इसीलिए आपको भेजा गया था ताकि आप जाओ और चौके और छक्कों की झड़ी लगाओ, और वो चीज़ abhishek porel ने करके भी दिखाई। इतने यंग हैं, इतना ज़्यादा प्रेशर ऑब्जर्व किया और बहुत ही कमाल की बल्लेबाजी करके दिखाई।
बिल्कुल सही कहा, बहुत सारे पॉजिटिव्स हैं मिडिल ऑर्डर में, बहुत सारे नेगेटिव्स हैं, लेकिन पॉजिटिव्स में फोकस करें श्वेता तो ऋषभ पंत वापसी कर रहे थे लेकिन उतना इंपैक्टफुल परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाए। ओपनिंग जो है पेयर बहुत शॉर्ट हो चुका है क्योंकि वहीं पे डाउट्स थे कि पृथ्वी शॉ क्या वैसा ओपन कर पाएंगे, डेविड वार्नर पर भी डाउट थे क्योंकि फ्रेंचाइजी cricket में बहुत अच्छी फॉर्म डेविड वार्नर की नहीं चल रही थी।
हम्म।
लेकिन ऐसे में इस पहले ही मुकाबले में delhi capitals का पहला ही मुकाबला था, पहले ही मुकाबले में दो चीजों में क्लैरिटी मिल चुकी है, फिनिशर में और ओपनिंग में। एंड you never know, क्या पता, क्योंकि delhi capitals जानी जाती है चेंजेस करने के लिए, पिछले साल बहुत चेंजेस करे हैं, स्ट्रगल बहुत कर रही थी, लेकिन अब क्या पता abhishek porel आपको मिडिल ऑर्डर में भी देखने को मिल सकते हैं। बाकी आने वाले मैचेस में कैसे खेलेगी delhi capitals, क्योंकि ओवरऑल बैटिंग बहुत कुछ खास नहीं थी, एवरेज ही थी। आपको क्या लगता है delhi capitals कैसे खेलने वाली है आने वाले मैचेस में, बता सकते हैं अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए toofan sports, like share subscribe toofan sports.
Toofan sports.